हेलो स्टूडेंट्स तो चलें एनरजी स्टोर्ड इन एक कपैस्टर के लिए एक इक्वेशन बनाते हैं सबसे पहले यह देख लिए कि हमारे पास एक पैरलल प्लेट कपैस्टर है जिसकी यह वरी जो प्लेट है यह प्लास और नेगेटिव ट्रेमिनल्स के साथ चोड़ा हुआ है और यह हमारे पास की है ठीक हो गया अच्छा अब जो इनिशल पॉटेंशल था वो था जीरो और जो फाइनल वैल्यू आफ पॉटेंशल है वो है वी यहां पे जो हमने कनेक्ट किया हूँ अच्छा अब जो एबरिज वैल्यू आफ पॉटेंशल होगी इसको हम डेल्टा वी कहेंगे वो परापर होगी जीरो प्लस वी डिवाइड़ बाइ टू और इन इस वे इस विल भी हाफ वी क्यों अच्छा आप जो एनरजी स वी कहेंगे क्यू एजटेश और डेल्टा वी की जगा हमारे पास आएगा वान वर टू वी तो इस तरह से यह बन जागा वान वर टू वी एंड़ इस एक्वेशन नम्बर वाण अच्छा अब आप जनते हैं कि जो क्यू है ड़िज डार्ट विशन पूप वी और यहां से क यू कि जगा सी वी मल्टिकलर जाए वी चु पहले ही वहां मुझूद है और इस तरह से यह बन जाएगा हाफ सी वी स्क्वेर और अगर आप गौर करें तो यह जो एक्वेशन है यह हाफ एम वी स्क्वेर की तरह की है रिजम्बलेंस वैसी है स्ट्रक्चर वैसा है लेकन य आफ एम वी स्क्वेर जो है वो मेकैनिकल एनर्जी होती है जो कि एक मूविंग अब्चिक टेंदर होती है ठीक हो गहा है लेट सिट गुडबाए